नमस्कार जैहिंद पुनाहे से क्लाश 10th मैथ्स के अंतरगत हम पढ़ने वाले हैं अध्याए एक वास्तविक संख्या है जो हमारा कंटिन्यू है आज उसका ही लाश्ट लेक्चर रहेगा जिसमें हम आपरिमी संख्याओं की बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे और उससे संबंधित प्रश्ण जो परिक्चाओं में पूछे जाते हैं वो इस प्रकार हैं जैसे कि सिद्ध की जिये की करणी पांच आपरिमी संख्या है सिद्ध की जिये करणी तीन आपरिमी संख्या है तो इस तरीके से प्रशन जो हैं बारसिक परिक्षाओं में बहुत ही पूछे जाते हैं जो हमने इस प्रकार से ये लिए हैं ये बहुत ही इंप्रोटेंट है इनको करना जरूरी है क्योंकि यहां से प्रशन बनता ही है और जो यूट्यूब चैनल पर नई है इस्टुडेंट्स वो जरूर यूट्यूब चैनल मेटस हैल को सब्सक्राइब करें चलिए आज हम इन प्रशनों को हम चर्चा करते हैं तो इन प्रशनों पर चर्चा करने से पहले हम आपको बतला दें कि इन में से जो पहला प्रशन औ चौन आपको अभ्यास के लिए रहेगा यदि समस्या होती है तो आप कमेंट करके हमें best la सकती हैं चलिए हम बात करते हैं प्रश्न पहले कि सिद्धिक करनी-5 अ-परिमिश्ऑंया tो इसको हम सिद्धिक करते हैं तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर हमें सिद्ध क्या करना है कि करणी पांच अपरिमी संख्या है यहाँ पर हमें कुछ दिया नहीं गया है यहाँ पर हमें कुछ दिया नहीं गया है और हमें सिद्ध करना है करणी पांच क्या है अपरिमी संख्या है ये परिमे संख्या है तो हम मान के चलते हैं माना करणी पाँच एक परिमे संख्या है हमने माना है कि करणी पाँच क्या है एक परिमे संख्या है यदि करणी पाँच परिमे संख्या है तो हम चुकी जानते हैं कि परिमे संख्या P बटे Q की रूप में होती हैं तो हम इसको P बटे Q की रूप में लिख सकते हैं तो करणी 5 बराबर P बटे Q जहां Q बराबर नहीं है 0 की अब एक चीज बतला दें कि यह यह परिमिय हैं जिसको हम P और Q के रूप में लिख सकते हैं और Q 0 के बराबर नहीं है और यहां पर P और Q जो होते हैं वो क्या हैं? पुडांक हैं तो यहां हम बतला दें जहां P और Q पुडांक है तथा जब परिमिय संख्याओ की बात होती है तो जो P और Q होते हैं वो पुडांक होते हैं तथा जो P और Q है इनका SCF जो होता है वह एक होता है तथा SCF अरथात महत्तम सावबर तक 3Q का क्या होना चाहिए 1 होना चाहिए इनका SCF क्या होना चाहिए एक होना चाहिए एक के अलावा कोई SCFS का नहीं होना चाहिए अर्थात कहने का मतलब यह है अर्थात अर्थात हम कह सकती है P और Q में अर्थात P और Q में एक की अतिरिक्त कोई उपैनिष्ट गुलन खंड नहीं है तो यहाँ पर हमने क्या पतला दिया सबसे पहले तो जो सिद्ध करना था कि करनी पांच आपरी में संख्या है तो हम उसके ब्लॉम मानकी चर रहे हैं बिप्रीत मानकी चर रहे हैं कि करनी पांच क्या है एक परिमी संख्या है हमने उसके बिप्रीत माना तो करनी पांच परिमी संख्या को माना तो हमने उसको पीवटी Q के रूप में लिख दिया और Q जीरो के बराबन नहीं है और यहाँ पर P और Q क्या है पुलांक है और यहाँ पर जो P और Q पुड़ांख है और परिमे संख्या की definition होती है उसके according कि इनका SCF P और Q का SCF एक होना चाहिए अर्थात हम कहा सकते हैं P और Q में एक की अतिरिक तो कोई ओभाइनिश्ट गुड़नखंड नहीं है यह condition होती है हमारी परिमे संख्या की यदि हम यहाँ पर देखें जो कर्णी 5 बराबर P बटी Q है यदि हम इसमें Q का पक्षांतर कर दें तो यहां हमें क्या मिलता है Q का पक्षांतर कर देंगे तो क्या मिले का कर्णी 5 इंटू Q गड़ीत में रहेगा Q बराबर P हम इस तरीके से मिल गया हम क्या करते हैं अब जो करणी पांच लगा हुआ है बर्गमू लगा हुआ है करणी लगा हुआ है पांच के अंदर इसको अलग करना है तो हम इसका क्या कर देते हैं बर्ग कर देते हैं तो हम लिखते हैं दोनों पक्छों का बर्ग करने पर बर्ग करते हैं तो यहां हमें मिलता है पांच इंटू क्यू बर्ग बराबर पी बर्ग इसको हम दे देते हैं समीकान एक तो हमें यहां पर समीकान एक मिल जाता है और यदि हम देखें कि जो पांच है क्यू के बर्ग के साथ गुड़ा में हैं यदि हम इसका पक्षांतर कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा क्यू बर्ग बराबर पी बर्ग बटी पांच अर्थात क्या है पी वर्ग ये के बटी में 5 आ गया तो और पी वर्ग ये दी 5 से डिवाइड है तो हमें आंसर क्या मिल रहा है क्यों वर्ग अर्थात हम यहां पर कह सकते हैं यहां पर हम क्या लिख सकते हैं चुकि पी वर्ग किस से विवाजित हैं 5 से विवाजित है है चुकि हम एक प्रमी एक दसमलाव तीन करके प्रमी हैं हम उसकी कोर्डिंग कह सकते हैं कि यदि पी वर्ग 5 से बिभाजित हैं तो जो संख्या पी होगी वह भी 5 से बिभाजित होगी हमने क्या कहिए यदि पी इसक पांस से बिभाजित होगा यदि पी का पांस से बिभाजित होगा इसको हम समीकन दे देते हैं समीकन 2 और ये कहां से आ गया हमें, कहां से पता चला कि P वर्ग 5 से विवाज़त है, तो P भी 5 से विवाज़त होगा, हमें एक ठूरम है, प्रमी है 1.5, तो हम कह सकते हैं, प्रमी 1.3 से, हमें एक प्रमी दिया गया है, उससे हमें ये पता चलता है, तो हमें यहां पर क्या पता चला कि जो P वर्ग है 5 से विवाजित है, तो P भी किस से विवाजित है, 5 से विवाजित है, अब हम क्या करते हैं, पुनाह मान लेते हैं, अब माना, यदि P 5 से विवाजित हैं, अर्था P जो होगा, 5 का कोई न कोई गोड़क होगा, तो हमने मान लिया P पराबर 5K, और K क्या है, एक पूरांग है तो इस तरीके से हमें पता चल गया कि P बराबर 5 के होगा जहां कि पूरांग है अब यह दी P का यह मान जो है समीकन एक में हम रख दें तो लिखते हैं कि समीकन एक में P का मान रखने पर रखते हैं तो यहां पर क्या है पांच Q बर्ग बराबर P बर्ग P का मान क्या है पांच की तो पांच की का वर्ग तो यहां से क्या हो जाएगा पांच Q बर्ग बराबर 25 के वर्ग और यहां से यह दी हम पांच का पक्षांतर करेंगे डिवाइड जाएगा और यह भाग चला ज तो Q वर्ग वर्वर हमें मिल जाएगा 5 K वर्ग अब यहां से पुना हम देखते हैं जैसे कि हमने यहां पर देखा था कि P वर्ग 5 से वहाजित था तो Q वर्ग मिल रहा था यहां Q वर्ग 5 से वहाजित है तो Q वर्ग मिल रहा है इसलिए हम कह सकते हैं चूकि Q वर्ग 5 से वहाजित है यहां पर हम क्या कह सकते हैं कि जो Q वर्ग है वह क्या है 5 से वहाजित है तो प्रमे 1.3 से जैसे कि हमने देखा थ तो इसलिए या कह सकते हैं कि जो Q होगा वह भी 5 से क्या होगा विभाजित होगा से विभाजित होगा और इसे हम समीकन दे देते हैं 3 अब यहाँ पर यह दि हम देखें समीकन 2 और 3 से समीकन 2 से हमें पता चलता है कि P जो है 5 से विभाजित होगा और समीकर्ण 3 से पता चल रहा है कि Q जो है 5 से विभाजित होगा और हमने इसके पहले क्या पढ़ा था कि P और Q एक पुड़ांग है और SCF इनका क्या है एक है अब यदि हम यहां से देखें समीकर्ण 2 और 3 से तो हमें P और Q में 5 मिर रहा है इसलिए हम कह सकते हैं कि P और Q का 1 और SCF क्या होगा 5 होगा अर्था P और Q के SCF क्या होगा 5 जो की हमारी क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा जो हमने माना था तो हम यहां लिखते हैं 2 और 3 से हमें क्या पता चलता है हम लिखते हैं कि समीकन दो वा तीन से ग्यात होता है कि होता है कि पी वा क्यों में ओभायनिष्ट गुणन खंड पांच है जो हमारी कल्पना की पी वा क्यों में एक के अतिरिक्त कोई ओभायनिष्ट गुणन खंड नहीं है गुणन खंड नहीं है कि विपरीत है अतहा यह ब्रोधावास हमारी गलत कल्पना की कान प्राप्त होता है होता है तो हम कहा सकते ही यह ब्रोधावास मारी गलत कल्पना की कान होता है इसलिए करणी पाँच एक अपरी में संख्या है तो इस तरीके से हम इसको हल कर सकती है तो यहाँ पर हम समीकण 2 और समीकण 3 से हमें पता चलता है कि P और Q में उभैनिश्ट गुणन खंड क्या है पाँच है जो हमारी कल्पना की P और Q में एक के अतिरित कोई ओवैनिश्ट गुणन खंड नहीं है जो कि हमने माना था कि वह एक परी में संख्या है उसके क्या हो गया यह ब्रोधावास हमें हमारी गलत कल्पना की कान प्राप्त होता है इसलिए हम कह सकते हैं कि करणी पाँच क्या होगी एक आपरी में संख्या होगी यहां अंगला प्रश्ण था सिद्ध कीजिए कि तीन धन दो करणी पाँच एक आपरी में संख्या है तो हमें इसको पुना आपरी में सिद्ध करना है तो चुकि जैसा कि हमने पिछले प्रश्ण में देखा था हम इसको क्या मान के चले थे परिमे मान के चले थे इसको भी बैसे ही करेंगे तो मान लेते हैं माना तीन धन दो करणी पाच एक परिमे संख्या है यदि यह परिमे संख्या है तो इसको पीवटे Q की रूप में लिख सकते हैं तो हम लिख सकते हैं तीन धन दो करणी पाच बराबर पीवटे Q जहां यहां लिख सकते हैं Q बराबर नहीं है 0 जहां पीवा Q पुडांग है तथा पी वा क्यू में एक के अतिरक्त कोई ओभैनिस्ट गुणान खंड नहीं है जैसा कि हमने किया था पक्छांतर किये थे पिछले एक प्रश्ण में इसके मानने के बाद यहां पर भी हम पक्छांतर करते हैं तो सबसे पहले हम यदी देखें यहां पर कि यदी तीन का हम पक्छांतर कर देंगी यहां तो यहां धन में है तो क्या हो जाएगा रिन का हो जाएगा तो करते हैं 2 करनी 5 बचेगा यहाँ पर तो क्या हो जाएगा P वटे Q रण 3 अब यहाँ पर यह दिया हम 2 का भी पक्षानतर कर दे यहाँ क्यूंकि इसके साथ गुणा में है तो क्या हो जाएगा करनी 5 बरावर 1 वटा 2 क्योंकि ये गुणा में है तो भाग में जाएगा पी वटा क्यू रिण तीन इस तरीके से और इसको लिखना चाहें तो हम इस तरीके से लिख सकते हैं करणी पांच बरावर पी वटा दो क्यू रिण तीन वटी दो यदि हम देखें यहां पर हमने चूकी क्या माना है तीन दन दो क्रणी पांच परिमेई संख्या था तो हमने इसको हल किया तो हमें इस तरीके से प्राप्त हो जाता है तो यहां पर यदि हम देखें कि चूकी पी वटी क्यू क्या था एक परिमेई संख्या थी पी वटी क्यू रण तीन वट्टे दो भी क्या सी होगी एक परिमे संख्या होगी तो हम यहां लेख सकती हैं चूकि पी वट्टा दो क्यू रण तीन वट्टे दो एक परिमे संख्या है यह क्या है एक परिमे संख्या है और इसी के बराबर में क्या है करनी पाँच चोकि P बटे दो की उरन तीन बटे दो एक परिमे संख्या है तव करनी पाँच भी एक परिमे संख्या होगी तो करनी पाँच भी क्या होगी परिमे संख्या होगी परन्तो इस से इस तत्त का तत्त का बुरुधावास होता है कि कि किस तत्त का बुरुधावास हो रहा है यहां से कि करनी पाँच क्या है एक परिमे संख्या है लेकिन हम क्या जानते है कि करनी पाँच क्या है एक परिमे संख्या है हम पिछले प्रश्ण में भी देख चुकी हैं परन्तो इस से इस तत्य का व्रोधावास होता है कि करणी पांच एक आपरिमी संख्या है तो करणी पांच क्या है एक आपरिमी संख्या है हमें यह व्रोधावास हम लिख सकते हैं हमें यह व्रोधावास हमें यह व्रोधावास क्यों प्राप्त हुआ है हमारी गलत कल्पना की कान क्योंकि यह क्या है करणी पांच परिमी संख्या है लेकिन हमें क्या मिल रहा है परिमी संख्या क्योंकि हम जानती है क्योंकि तो यह जो व्रोधावास है हमें यह व्रोधावास हमारी गलत कल्पना के कां प्राप्त होता है होता है इसलिए तीन धन दो करनी पांच एक अपरी में संख्या है तो इस तरीके से हमने इस लेक्चर में इन प्रश्णों को हल किया जो बहुत ही महत्वपूर है एक प्रश्ण को हम और लेते हैं अभ्यास के लिए कि सिद्ध कीजिए कि तीन करनी दो एक आपरी में संख्या है तो यह प्रश्ण भी आपके लिए अभ्यास में रहेगा और दो प्रश्ण भी थे वो भी आपके लिए अभ्यास में है यदि कहीं पर किसी को डाउट है, समस्या है तो उसके लिए आप कमेंट करके हमें बतला सकती है हम उस समस्या को जरूर हल करेंगे धन्यवाद झाल झाल झाल